नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका वन इंडिया देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पवन तिवारी। भारत के पूर्व हेड कोच रवि शास्त्री का एक बयान सामने आया है। जब रवि शास्त्री से पूछा गया कि वह अपने कोच के तौर पर करियर की कौन सी हार को बदलना चाहते हैं, कौन से मैच का परिणाम बदलना चाहते हैं, तो उसको लेकर रवि शास्त्री का एक बड़ा बयान सामने आया है। आपको बता दें कि रवि शास्त्री टीम इंडिया के साथ लगातार चार सालों तक जुड़े रहे। रवि शास्त्री के बतौर कोच टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया में दो बार दौरा किया, दोनों ही बार जीत हासिल की। इसके अलावा इंग्लैंड में भी जाकर बेहतर प्रदर्शन किया, वनडे में भी टीम इंडिया का शानदार प्रदर्शन रहा। और अब रवि शास्त्री से जब पूछा गया कि वह कौन से अपने कोच के बतौर करियर का परिणाम बदलना चाहते हैं और कौन से मैच को आ, सबसे ज़्यादा याद करते हैं, तब रवि शास्त्री ने कहा कि 2019 वर्ल्ड कप में सेमीफाइनल में जो भारत को हार मिली, मैं उसका परिणाम बदलना चाहता हूं। अगर हो सके तो उस मैच के परिणाम को बदला जा सके तो मैं उसे बदलना चाहूँगा। उन्होंने कहा कि उस मैच की हार और उस मैच को पचाना मेरे लिए बेहद मुश्किल है। साथ ही उन्होंने कहा कि जिस तरीके से भारत ने प्रदर्शन किया था, भारत जीत सकता था, लेकिन भारत को इस मैच में हार मिली थी। आपको बता दें कि 2019 वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में भारत की टीम जब लक्ष्य का पीछा करने उतरी थी तो 18 रनों से हार का सामना टीम इंडिया को करना पड़ा था। करोड़ों दिलों का अरमान वर्ल्ड कप का उस दौरान टूट गया था। सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड ने आठ विकेट पर दो सौ उनतालीस रन बनाए थे तो भारत की टीम दो सौ इक्कीस ही रन बना पाई थी। इसके अलावा रवि शास्त्री ने कहा कि उन्नीस सौ सतासी और उन्नीस सौ तिरासी वर्ल्ड कप की देखें तो उन्नीस सौ सतासी वर्ल्ड कप में टीम ज़्यादा मजबूत थी। उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि बतौर खिलाड़ी मैं देखता हूं कि उन्नीस सौ सतासी वर्ल्ड कप के दौरान टीम ज़्यादा मजबूत थी, लेकिन टीम उस दौरान भी हार गई थी। बहरहाल आप क्या कुछ सोचते हैं रवि शास्त्री के बयान से, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, वन इंडिया को जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।